Hi everyone, welcome back to our YouTube channel. तो दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आज आपको बताऊंगा जो vitamin E होता है उसके क्या-क्या हेल्थ बेनिफिट हमें देखने को मिलते हैं और इसके साथ-साथ क्या-क्या इसके जो गुड सोर्सेज होते हैं, जो फूड सोर्स हैं वे क्या-क्या होते हैं और vitamin E के जो कैप्सूल आते हैं किस-किस कंडीशन में हमें उसको नहीं लेना है, ठीक है ना। और इसके और दूसरी चीज़, एक चीज़ और मैं आपको बताऊंगा कि डेली रिक्वायरमेंट कितनी होती है vitamin E की हमारी बॉडी में, ठीक है ना। तो सारी की सारी आज इस वीडियो में देखते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो करते हैं स्टार्ट। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों जो होता है vitamin E, ये होता है दोस्तों एक फैट सोल्यूबल विटामिन होता है, ठीक है। अब ऐसा नहीं है जैसे और विटामिन्स होते हैं इसी तरह से ये भी एक, अ, अकेला या नॉर्मल सा एक विटामिन होता है। दोस्तों vitamin E जो होता है सात अलग-अलग कंपाउंड से मिलकर बना होता है जिनको बोला जाता है अल्फा टोकोफेरोल्स। जो जितने भी अमेजिंग हेल्थ बेनिफिट्स हमें देखने को मिलते हैं vitamin E के, वो अल्फा टोकोफेरोल्स की वजह से ही हमें देखने को मिलते हैं। तो चलिए बात करते हैं इसके हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में। तो सब, तो दोस्तों सबसे पहला जो हेल्थ बेनिफिट देखने को मिलता है वो होता है एंटी एजिंग इफेक्ट होता है इसका, कि ये जो हमारी बॉडी में होता है जो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस है उसको ये कम कर देता है। हमारी बॉडी में ऑक्सीडेटिव डैमेज होता रहता है, क्योंकि ऐसा क्या होता है, देखो दोस्तों होता क्या है, दरअसल हमारी जो बॉडी, हमारे जो सेल्स हैं उसमें ऑक्सीजन जाता है, जिसकी वजह से वहाँ पे क्या होता है बहुत सारी केमिकल रिएक्शंस होने लगती हैं और वहाँ पे फ्री रेडिकल्स प्रोड्यूस होते हैं। तो वे जो फ्री रेडिकल्स होते हैं वे हमारी जो सेल्स है उसको डैमेज करते हैं, ठीक है ना। तो ये क्या काम करता है vitamin E, उस फ्री रेडिकल्स को डैमेज कर देता है, जिससे हमारे जो सेल्स है वो एक तरह से नॉर्मल बनी रहती है, उसमें कोई डैमेज नहीं होता। दूसरे जो हेल्थ बेनिफिट दोस्तों देखने को मिलता है वो होता है स्किन हेल्थ से जुड़ा हुआ। तो स्किन हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है ये, हमारे जो, जो रिंकल्स होती हैं उनको झाइयाँ होती हैं उनको दूर करता है, पिगमेंटेशन को दूर करता है। दोस्तों सबसे जो मेन कारण होता है वो होता है कोलेजन के प्रोडक्शन को स्किन में बढ़ा देता है। अब जब कोलेजन का प्रोडक्शन स्किन में बढ़ जाएगा तो उसकी वजह से ये लक्षण देखने को मिलते हैं, जैसे हमारा जो स्किन टाइटन्स है वो देखने को मिलता है। इसके साथ साथ दोस्तों जो हमारा जो टेक्सचर है वो इम्प्रूव होता है और इलास्टिसिटी जो है स्किन की वो बढ़ बढ़ जाती है और जो रिंकल्स है या पिंपल्स के जो स्कार्स हैं वे रिमूव हो जाते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट दोस्तों हेल्थ बेनिफिट देखने को मिलता है वो होता है हार्ट से रिलेटेड, है ना, हार्ट हेल्थ को इम्प्रूव करता है। तो दोस्तों दरअसल आपने देखा होगा आज के समय में क्या हो रहा है कि बहुत सारे कंडीशन देखी जा रहे हैं कि हार्ट अटैक की समस्या बढ़ती जा रही है दिन पर दिन। ये होता क्यों है? तो दोस्तों ये जो होता है हमारे ट्राइग्लिसराइड्स हैं, है ना, कोलेस्ट्रॉल है या जो खून का जो थक्का बन जाता है हमारी नसों में, उसकी वजह से होता है। अगर आप vitamin E का अगर आप सेवन करते हैं तो उससे क्या होता है दोस्तों, जो खून है वो आपका पतला हो जाता है, इसकी वजह से क्लोट जो बन भी गया है उसको भी ये डिजोल्व कर देता है। इसके साथ साथ क्या करता है ये आपका जो ट्राइग्लिसराइड्स है या आपका जो कोलेस्ट्रॉल है उसको ये कहीं हद तक कम कर देता है। और इसके साथ साथ दोस्तों अगर आपका बीपी बढ़ता है ज़्यादा तो उसको भी ये नॉर्मल कर देता है। इसके साथ साथ दोस्तों जो नेक्स्ट जो हेल्थ बेनिफिट देखने को मिलता है वो होता है आपका जो नॉन अल्कोहलिक फैटी लीवर में देखने को मिलता है। अगर आप अल्कोहल कंज्यूम नहीं करते हैं फिर भी आपका जो लीवर और फैटी लीवर है, मतलब फैटी लीवर जो होता है दोस्तों फैट का डिपोजिशन होने लगता है आपके लीवर में, उस कंडीशन को फैटी लीवर बोला जाता है। तो उस कंडीशन में क्या होता है दोस्तों, आपको जो एस जी पी टी है अगर आप टेस्ट कराते हैं, एस जी पी टी है, एस जी ओ टी का जो लेवल है वो बढ़ा हुआ आता है। तो अगर आप vitamin E का अगर आप सेवन करते हैं तो S G P T S G O T का जो लेवल है वो नॉर्मली हो जाता है। ठीक है दोस्तों। दोस्तों अगला जो नेक्स्ट जो हेल्थ बेनिफिट देखने को मिलता है वो होता है मस्कुलर पेन्स में या मस्कुलर क्रैम्प्स में। तो दोस्तों दरअसल होता क्या है, जब मस्कुलर पेन्स होता कब है, जब हमारी बॉडी में क्या होने लगता है vitamin E की डेफिशिएंसी होती है, तो उस कंडीशन में क्या होता है हमारे उस ऑर्गन को या उस मसल्स को ऑक्सीजन की डिमांड ज़्यादा चाहिए होती है। अब उस टाइम पे ऑक्सीजन की डिमांड पूरी उसको मसल्स को नहीं मिल पाती, जिसकी वजह से वहाँ पर क्या होता है डैमेज, सॉरी वहाँ पे मस्कुलर पेन्स या क्रैम्प्स वहाँ पे होने लगते हैं। तो ठीक है, तो दोस्तों ये जो होता है अब जो vitamin E की जो डेफिशिएंसी होती है, जब आप जो फाइबर जो अच्छे खासी फाइबर की मात्रा अगर आप अपने फूड में नहीं लेते हैं तो उस कंडीशन में vitamin E की डेफिशिएंसी बॉडी में देखने को मिलती है। तो दोस्तों जो नेक्स्ट जो हेल्थ बेनिफिट देखने को मिलता है वो होता है आपका डिसमेनोरिया की कंडीशन में। जो फीमेल्स होती हैं, जो टीनेजर गर्ल्स होती हैं, उनके अंदर जो मेंसेस होते हैं तो पेनफुल पीरियड्स होते हैं, ठीक है ना। तो उस कंडीशन में भी ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिलता है इससे, क्योंकि क्या काम करता है उस कंडीशन में लोअर एब्डोमिनल पेन होता है, लोअर एब्डोमिनल क्रैम्प्स होते हैं। तो अगर आप vitamin E का उस कंडीशन में सेवन करते हैं तो आपकी ये समस्या कहीं हद तक दूर हो जाती है और आपकी जो मेंसेस हैं, जो आपके मेंस्ट्रुअल साइकिल है, उसको भी रेगुलेट करने का काम करती है। इसके साथ साथ जो दोस्तों नेक्स्ट जो हेल्थ बेनिफिट देखने को मिलता है वो है आपका लंग्स की हेल्थ के, जो आपके जो फेफड़े हैं उनको एक तरह से स्वस्थता प्रदान करता है, उनको स्वस्थ रखता रखने का काम करता है। क्योंकि आज के समय में दोस्तों क्या है कि पोल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है कि बहुत सारे फेफड़ों के इन्फेक्शन बढ़ते जा रहे हैं, अस्थमा की कंडीशन बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। तो अगर आप vitamin E का अगर आप रोजाना सेवन करते हैं तो उससे आपका जो लंग्स की जो हेल्थ है वो अच्छे से इंप्रूव आपकी हो जाती है, ठीक है ना। और इसके साथ साथ जो दोस्तों नेक्स्ट जो हेल्थ बेनिफिट मिलता है वो होता है आपको ब्रेन से रिलेटेड, जो इसका कोग्निटिव फंक्शंस होता है ब्रेन का, उसको इंप्रूव करती है। अब दोस्तों कोग्निटिव फंक्शन होता क्या है, तो दोस्तों एक ऐसी कंडीशन जिस मतलब देखकर किसी भी चीज़ को याद करने की जो क्षमता होती है तो ये आपकी बढ़ जाती है, मतलब आपकी जो मेमोरी है वो भी बढ़ जाती है, है ना, याददाश्त आपकी बढ़ जाती है, ठीक है ना। इसके साथ साथ तो दोस्तों नेक्स्ट जो देखा गया है वो होता है ओल्ड एज में। ओल्ड एज की कंडीशन में अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपकी जो इम्यूनिटी है, क्योंकि उम्र के साथ साथ क्या हो रही है कि इम्यूनिटी घटती जाती है, तो अगर आप इसका सेवन करते हैं तो आपकी इम्यूनिटी बढ़ती है, ठीक है। और इसके साथ साथ दोस्तों जो बोन्स हैं, जो आपके जॉइंट्स हैं, उनकी जो मोबिलिटी है वो डिक्रीज होने लगती है। तो अगर आप vitamin E का अगर आप सेवन करते हैं तो आपकी जो बोन्स हैं, जो जॉइंट्स हैं, उनकी मोबिलिटी भी बढ़ जाती है और इम्यूनिटी तो आपकी बढ़ती ही है, ठीक है। इसके साथ साथ दोस्तों जो नेक्स्ट और देखने को मिलता है आपका हेल्थ बेनिफिट वो है आपका इनफर्टिलिटी में। दोस्तों चाहे मेल इनफर्टिलिटी हो चाहे आपकी फीमेल इनफर्टिलिटी हो, दोनों ही कंडीशन में बहुत अच्छा रिजल्ट देखा गया है Vitamin E का। क्योंकि मेल इनफर्टिलिटी में क्या काम करता है, जो स्पर्म काउंट है उसको बढ़ा देता है, स्पर्म की हेल्थ के लिए अच्छा होता है। और जो फीमेल में जो ओवम होता है ना उसकी हेल्थ के लिए अच्छा होता है और उसको जो ओव्यूलेशन जो होता है वो सही समय पर दोस्तों होता है अगर आप Vitamin E का सेवन करते हैं। दोस्तों Vitamin E के सेवन करने से स्किन हेल्थ तो इंप्रूव होती है, उसके साथ साथ अगर आप बालों पर भी इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपके बाल भी झड़ना बंद हो जाते हैं और आपको डेंड्रफ की या खुश्की की समस्या रहती है वो भी समाप्त हो जाती है, क्योंकि ये इसके अंदर बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी पाई जाती है, इसलिए ये मॉइस्चराइजर की तरह भी काम में आता है Vitamin E. ठीक है, तो दोस्तों ये हैं इसके हेल्थ बेनिफिट जितने भी मैंने आपको बताए। अगर इन सभी फ़ायदों के लिए आप इसका इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल कीजिए, लेकिन एक बात का आप हमेशा ध्यान रखिए, क्योंकि जो हमें डेली रिक्वायरमेंट होती है हमें Vitamin E की हमारी बॉडी में वो होती है पंद्रह मिलीग्राम, ठीक है ना, सॉरी पंद्रह एम जी रिक्वायरमेंट हमें होती है पर डे की। लेकिन अगर आप कैप्सूल्स का किसी भी Vitamin E के कैप्सूल का इस्तेमाल करते हैं तो वह दो सौ एम जी में आते हैं, चार सौ एम जी में, छः सौ एम जी में आते हैं, तो ये एक बहुत ज़्यादा मात्रा है, ठीक है ना। तो इसीलिए बिना डॉक्टर की सलाह के आप इसका इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, ठीक है, और डॉक्टर की सलाह से ही, डॉक्टर के रिकमेंडेशन से ही आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि ऐसे कौन-कौन से जो फूड सोर्सेज हैं जिसमें जो विटामिन है भरपूर मात्रा में पाया जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले जो नंबर पर आता है वो है आपका, तो दोस्तों सबसे पहला जो सोर्स देखा गया, जो सबसे एक तरह से सबसे अच्छा सोर्स है वो है आपका वीट जर्म ऑयल। जो गेहूं के बीज का जो ऑयल होता है वो सबसे अच्छा सोर्स है Vitamin E का, क्योंकि इसका अगर आप एक चम्मच, एक टेबल स्पून का अगर आप रोजाना सेवन करते हैं तो उसमें मिलता है आपको बीस एम जी है, ट्वेंटी एम जी आपको Vitamin E देखने को मिलता है, क्योंकि हमारी जो पर डे की जो रिक्वायरमेंट है बॉडी का वो है केवल पंद्रह एम जी, तो उससे ज़्यादा ही मात्रा में हमें मिल जाता है, ठीक है। तो दूसरे नंबर पर जो गुड सोर्स है इसका वो है आपका दोस्तों सनफ्लावर सीड्स, जो सूरजमुखी के जो बीज होते हैं उनको आपको क्या करना है, उनको आपको एक टेबल स्पून लेना है और अच्छे से तवे पे रोस्ट करना है और उसका आपको सेवन आपको करना है, ड्राई रोस्ट करना है, उसमें कोई भी आपको घी वगैरह ऐड नहीं करना है। इसके साथ साथ दोस्तों आप जो फ्रूट्स की अगर हम बात करें तो उसमें आपका कीवी है, मैंगो है, ये, ये अच्छे सोर्स हैं आपके Vitamin E के। इसके साथ साथ जो नट्स की अगर हम बात करें तो उसमें आपका पीनट्स हैं, है ना, आपके जो मूंगफली हैं, आपके बादाम हैं, ये अच्छे सोर्सेज हैं। और वेजिटेबल की अगर हम बात करें सब्जियों में जो हरे पत्तेदार सब्जियां हैं जैसे टमाटर हो गया, पालक हो गया, ब्रोकली हो गया, है ना, तो ये अच्छे सोर्स माने गए हैं Vitamin E के। लेकिन इनमें सबसे अच्छा जो सोर्स होता है दोस्तों वह है आपका वीट जर्म ऑयल, ये सबसे बेस्ट सोर्स माना गया है। अब बात करें दोस्तों ऐसी कौन-कौन सी कंडीशन है जिसमें आपको इसका इस्तेमाल नहीं करना है, तो सबसे पहली कंडीशन, अगर आप कोई भी एंटी कोएगुलेंट्स ड्रग खा रहे हैं, मतलब ब्लड थिनर आप टेबलेट खाते हैं, खून को पतला करने की अगर आप दवाई खा रहे हैं तो उस कंडीशन में आप इसका इस्तेमाल ना करें। और दूसरी कंडीशन, अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके सलाह लेकर ही आपको इसका इस्तेमाल करना है। और तीसरा, अगर आप छोटे बच्चों का अगर आप इस्तेमाल कराना चाहते हैं तो उस कंडीशन में आप डॉक्टर से सलाह लें तभी आप इसका इस्तेमाल कराएं, ठीक है। तो दोस्तों ये था Vitamin E के बारे में। I hope video आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।